Issue of right share और further issue of share capital. According to section 62 of the company act 2013, एक कंपनी जब अपनी शेयर कैपिटल को बढ़ाना चाहती है, फर्दर अलॉटमेंट करना चाहती है शेयर्स की, तो उसको वो शेयर अब पहले अपने जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं उनको ऑफर करने चाहिए और इस first right of existing share holder को ही हम existing share holder of the company के लिए, आ, जो है राइट ऑफ प्री इमोशन कह देते हैं, या उनका राइट, उनके लिए ये राइट शेयर इशू का नाम जो है कहा जाता है। ये जो उनका पहला राइट हम ये कह सकते हैं कि कंपनी के शेयर्स पर बनता है, उसको हम राइट ऑफ प्री इमोशन या फिर ये भी कह सकते हैं कि जिस राइट के थ्रू एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर ने इन शेयर्स को ख़रीदा है वो राइट शेयर्स है। अब कुल मिला के यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि कोई पुरानी कंपनी जिसने पहले शेयर इशू किए हुए हैं, अगर वो फर्दर न्यू इशू निकालती है तो उसको अपने शेयर पहले से विद्यमान जो उसके शेयर होल्डर है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है, उनको ही ऑफर करना है और इसी को हम इशू ऑफ राइट शेयर जो है कहते हैं। जब एक कंपनी जिसके पास शेयर कैपिटल है वो फर्दर अपने शेयर कैपिटल को इंक्रीज़ करना चाहती है तो उसको वो अपने शेयर जो है उन्हीं पर्सन्स को ऑफ़र करने हैं जो कि उस डेट पे कंपनी के इक्विटी शेयर होल्डर जो है अपने पास रख, रखते हैं और ये जो है उनको एक ऑफ़र जो है इन कंडीशंस जो ये नीचे कंडीशंस बता रही है, इन कंडीशंस को फॉलो करके जो है दिया जाएगा कि जो उनको ऑफ़र दिया जाएगा उसमें नंबर ऑफ़ शेयर और टाइम लिमिट जो है वो होना चाहिए, जो कि कम से कम पंद्रह दिन का और तीस दिन से ज़्यादा का ना हो, ताकि वो उस ऑफ़र को एक्सेप्ट या रिजेक्ट जो भी उनको करना है उस टाइम पीरियड में कर पाए। साथ ही आर्टिकल्स जो है कंपनी के, आ, उसमें ये लिखा होना चाहिए या आर्टिकल्स कंपनी के जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है उनको ये राइट देता हो कि वो व्यक्ति अगर खुद खरीदना नहीं चाहते हैं शेयर्स, खुद लेना नहीं चाहते हैं, तो वो क्या किसी और व्यक्ति को अपने नाम पर जो है उन शेयर्स को ट्रांसफ़र कर सकता है। यानी कि अगर मैं कंपनी की शेयर होल्डर हूँ, मैं खुद नहीं लेना चाहती, मैं अपने किसी फ्रेंड को वो शेयर जो है अपने नाम से दिलवा सकती हूँ या दे सकती हूँ, यानी कि मैं अपना राइट जो है वो किसी और के फेवर में छोड़ सकती हूँ। पर वो व्यक्ति ऐसा रिटर्न में जो है स्टेटमेंट देगा कि मैं अपने शेयर इस व्यक्ति के नाम पे या इस व्यक्ति के फेवर में छोड़ रहा हूँ। जैसे ही ये टाइम पीरियड समाप्त हो जाता है जो कंपनी ने दिया है, तो अब क्या होगा कि वो व्यक्ति अगर कंपनी को इन्फॉर्मेशन दे देगा तो मच बेटर है, अगर इन्फॉर्मेशन नहीं देता है तो ये माना जाता है कि वो व्यक्ति कंपनी के शेयर खरीदने में इंटरेस्टेड नहीं है, उसने इस ऑफर को जो है डिक्लाइन कर दिया है और अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो बचे हुए शेयर्स हैं उनको अपने तरीके से जो भी उनको ठीक लगता है अपने तरीके से उन शेयर्स को डिस्पोज ऑफ या उस शेयर को किसी और थर्ड व्यक्ति को जो है इशू कर सकते हैं। यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो सेक्शन 62 के प्रोविज़न है वो सिर्फ उस केस में लागू होते हैं जब कंपनी नया इशू निकालती है। अगर कंपनी अपने शेयर्स जो है अपनी सब्सक्राइब्ड कैपिटल को बढ़ा रही है, कर कन्वर्जन करके कि डिबेंचर को शेयर में कन्वर्ट कर रही है, तो ये जो है रूल रेगुलेशन लागू नहीं होता। अब है डिफरेंस बिटवीन बोनस शेयर और राइट शेयर। तो पहला जो डिफरेंस का बेस है वो है मीनिंग का। तो हमने जो बोनस शेयर में देखा कि बोनस शेयर वो शेयर होते हैं जो कि शेयर होल्डर को कंपनी अपने इकट्ठे हुए प्रॉफिट या रिजर्व में से देती है और शेयर होल्डर को उसके लिए कोई पेमेंट जो है नहीं करनी होती, और ये डिविडेंड के लिए जो है कंपनी देती है उनको कि डिविडेंड कैश में ना दे के शेयर्स के रूप में देती है। जबकि जो राइट शेयर होते हैं वो पहले से एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को जब कोई कंपनी दोबारा से इशू निकालेगी तो पुराने वाले शेयर होल्डर को ही ऑफर करती है। पर्पस क्या है? बोनस शेयर इशू करने का पर्पस है कि वो डिविडेंड दे रही है in the form of share instead of cash. जबकि जो राइट शेयर के इशू का पर्पस है कंपनी जो अपनी सब्सक्राइब्ड कैपिटल है उसको इंक्रीज करना चाह रही है। कंसिडरेशन, तो बोनस शेयर अलॉट किए जाते हैं शेयर होल्डर को बिना किसी कंसिडरेशन के, कोई उसमें मनी से रिलेटेड कोई कंसिडरेशन या टर्म्स जो है वो नहीं रहता है। जबकि अलॉटमेंट ऑफ शेयर अगर राइट शेयर्स का किया जा रहा है तो अलॉटी को पूरी पेमेंट कंपनी को अपने शेयर्स पे करनी होती है। प्रोविज़न, बोनस शेयर से रिलेटेड प्रोविजन सेक्शन 55 और 123 कंपनी एक्ट जो है वो फॉलो करने होते हैं। जबकि जो राइट शेयर्स है वहाँ पर 62 सेक्शन को फॉलो करना होता है। राइट ऑफ इशू या राइट टू इशू, कंपनी जो है उसको राइट है कि वो बोनस शेयर इशू तभी कर पाएगी जबकि उसके आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में लिखा हुआ है। और एक कंपनी अपनी जो राइट शेयर इशू की बात है उसको कभी भी जो है यूज़ कर सकती है जब कंपनी को लगता है कि उसने अपनी कैपिटल जो है वो इंक्रीज़ करनी है और अभी उसकी अथोराइज्ड कैपिटल में से कुछ पार्ट ऐसा भी बचा हुआ है जिसको कंपनी ने इशू नहीं किया था। अनइश्यूड कैपिटल को जब भी कंपनी इशू करना चाहेगी तो उसको यूज़ कर सकती है। नेक्स्ट है restriction on purchase of their own share by the company. Section 61 clause 1 of company act 2013 हर एक कंपनी को प्रोहिबिट्स यानी कि रोकता है कंपनी के खुद के शेयर परचेज करने से, क्योंकि इससे क्या होता है कि शेयर कैपिटल में रिडक्शन इसको माना जाता है। पर एक पब्लिक कंपनी और सब्सिडरी कंपनी ना ही किसी को फाइनेंस करेगी अपने खुद के शेयर खरीदने के लिए या फिर अपनी होल्डिंग कंपनी के शेयर खरीदने के लिए। बट इसकी कुछ एग्जम्पशन भी है। अब जो ऊपर हमने पढ़ा उससे पढ़ के ये लग रहा है कि कोई भी कंपनी खुद के शेयर जो है नहीं खरीद सकती है, ना ही किसी को फाइनेंस में हेल्प कर सकती है खुद के शेयर खरीदने के लिए। बट इसकी कुछ एग्जम्पशन जो है वो इस तरीके से है कि अगर कंपनी रिडम्पशन कर रही है, रिडम्पशन का मतलब भी तो यही है कि शेयर होल्डर को उनका पैसा वापस दिया और कंपनी ने अपने शेयर वापस ले लिए, तो redemption by the company of its redeemable preference share under section 55 company act 2013 अगर किसी कंपनी ने रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर ही इशू किए हुए थे और उनका टाइम पीरियड जैसे ही पूरा हो जाएगा तो सेक्शन 55 को फॉलो करके कंपनी उनकी पेमेंट कर देगी और कंपनी के शेयर वापस आ जाएँगे, तो ये एग्जम्पशन में है। Second, lending of money by banking company in its ordinary course of business. अगर मान लीजिए जिस कंपनी के शेयर्स, अ, जो है बाय बैक होने की बात हो रही है, वो कंपनी एक बैंकिंग कंपनी है और उसका मेन जो फोकस है या काम है वो लोगों को जो है लोन प्रोवाइड करना ही है, तो भी वो लोन दे सकती है और अपने जो शेयर्स है वो खरीद सकती है, यानी कि क्योंकि उसका मेन बिजनेस ही यही था, या फिर किसी व्यक्ति को वो पैसा दे करके अपने शेयर्स जो है खरीदवा सकती है क्योंकि लैंडिंग उसका प्रोफेशन है। Provision of financial institution assistance by the company, provision यानी कि फाइनेंशियल असिस्टेंस, वैसे तो ये मना किया है ऊपर तो इन्होंने, बट कब कब कर सकती है एक्सेप्शन में, ये कहते हैं कि in accordance with the scheme. Scheme का मतलब है कि उन्होंने एक रूल रेगुलेशन को फॉलो करके जो भी रेजुलेशन वगैरह पास करना था वो करके, अगर किसी कम, कोई company fully paid up share खरीदने के लिए जो कि कोई ट्रस्टी खरीदना चाहती है for the benefit of the employee, जिसमें कि डायरेक्टर को भी शामिल किया गया जो सैलरीड पोस्ट पे काम करती है, तो उसको फाइनेंशियल असिस्टेंट कंपनी दे सकती है। या फिर कंपनी किसी को लोन दे सकती है, अ, जैसे कि एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी को, या फिर मतलब कंपनी किसी को क-, अपने शेयर खरीदने के लिए लोन दे सकती है जो कि कंपनी में एम्प्लॉई है, पर उन एम्प्लॉयज़ में ना तो डायरेक्टर शामिल होना चाहिए और ना ही मैनेजर, और वो फुली पेड अप शेयर जो है या तो वो एम्प्लॉय खुद रखेंगे, अ, और ऐसा जो ये लोन कंपनी देगी वो उनकी छः महीने की सैलरी से ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। तो ये एग्जम्पशन है। वैसे तो कोई भी कंपनी नहीं खरीद सकती है, बट इस तरीके से जो है कंपनी जैसे रिडम्पशन कर सकती है प्रेफरेंस शेयर की, बाय बैक ही हो रहा है वो भी, अगर उसका लेंडिंग का काम और वो किसी व्यक्ति को हेल्प करती है, हेल्प करने से भी मना किया है, लेंडिंग का काम है तो वो कर सकती है, फाइनेंशियल असिस्टेंस वो दे सकती है अपने एम्प्लॉयज़ वगैरह को। और हम ये भी कह सकते हैं कि कंपनी तब भी अपने शेयर्स जो है बाय बैक कर सकती है जब ट्रिब्यूनल, अ, से उसको ऐसा ऑर्डर मिला है according to section 241 of company act 2013। Next है power of company to purchase its own securities और बाय बैक ऑफ शेयर। अभी देखिए, अभी अभी हमने पढ़ा था कि रिस्ट्रिक्शन है, खुद के शेयर नहीं खरीद सकती है, बट कंपनी को कुछ, अ, केसेस में पावर भी दी गई है खुद के शेयर खरीदने की। Company act 2013 empowers company to purchase its own securities, उसके खुद की सिक्योरिटी खरीदने में। Section 68 69 of company act provide the company may buy back share specified security conditions जो भी यहाँ पर लिखी है सबसेक्शन 2 ऑफ 68 सेक्शन में, उनको फॉलो करके। तो 68 में देखिए क्या लिखा हुआ है। 68 ये कहता है कि कोई भी कंपनी अपने शेयर और सिक्योरिटीज बाय बैक कर सकती है अगर उसके जो फ्री रिजर्व्स है और जो सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट में पैसा पड़ा है या कोई और शेयर या स्पेसिफाइड सिक्योरिटीज़ जो है वो है तो वहाँ पर किन किन कंडीशंस को बाय बैक तभी वो कर सकती है जब उसने अपने आर्टिकल्स में लिखा है स्पेशल स्पेशल रेजुलेशन उसने पास किया जनरल मीटिंग में और बाय बैक जो है वो twenty five percent total paid up capital plus में फ्री रिजर्व से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। साथ ही ये कहते हैं कि सारे जो शेयर्स है और जो सिक्योरिटीज़ है buy back fully paid up होगा तभी हो सकता है और स्टॉक एक्सचेंज में अगर कोई कंपनी लिस्टेड है तो उसको स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड जो भी बाय बैक की कंडीशंस है उनको भी फॉलो करना पड़ेगा। तो sub section one of sixty eight ये कहता है कि कोई कंपनी क्या रूल फॉलो करेगी? Provides the subject to the provision of subsection two a company may purchase its own share और अदर स्पेसिफाइड सिक्योरिटी आउट ऑफ कहाँ से वो उसको पैसा मिलेगा अगर वो खुद के शेयर खरीदना चाहती है कि उसके पास free reserve free reserve means profit में से उसने जो रिजर्व बनाया उसमें इतना पैसा पड़ा है कि वो अपने शेयर खरीद सकती है, या उसके पास सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट में इतना पैसा पड़ा है कि वो शेयर खरीद सकती है। Proceed the issue of any share other specified security या फिर कोई दूसरे शेयर जो है वो इशू करके या सिक्योरिटी इशू करके। अब हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि बायबैक ऑफ शेयर को परमिशन नहीं दी गई है किसी भी कंपनी को ऐसे शेयर इशू करके कि जो शेयर वो बायबैक करना चाह रही है उसी तरीके के शेयर वो दोबारा इशू करके और उससे पैसा कलेक्ट करते हैं, जो कि थर्ड पॉइंट में था। The proceed of issue of any share other specified security, यानी कि वो शेयर इशू करके और पैसा इकट्ठा करे और फिर ले ले। बट ऐसी परमिशन उसको ये नहीं है कि मान लीजिए मैं अपने टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर वापस खरीदना चाह रही हूँ और उसके लिए मैं टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर ही इशू जो है करती हूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं है। सबसेक्शन टू जो है, जो रिस्ट्रिक्शन और प्रोहिबिशन लगाता है कंपनी को अपने शेयर खरीदने से रिलेटेड, वो इस तरीके से है आ, कि कंपनी जो है अगर उसने अपने आर्टिकल्स में लिखा है तभी बायबैक कर सकती है, अदरवाइज़ वो नहीं करेगी। साथ ही उसको एक स्पेशल रेजुलेशन पास करना होता है जनरल मीटिंग में बायबैक से रिलेटेड, और ये बायबैक जो है टेन परसेंट और लेस देन टोटल कैपिटल और फ्री रिजर्व से जो है कम होना चाहिए और अथोराइज होना चाहिए बोर्ड के द्वारा कि उन्होंने एक रेजुलेशन इससे रिलेटेड पास कर लिया है, तो फिर ये प्रोहिबिशन उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं होता। और टोटल बायबैक जो है वो शेयर का एग्रीगेट पेड अप कैपिटल और फ्री रिजर्व से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर बायबैक होने के बाद जो रेशो बचेगी सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड डेट की, वो कंपनी के बायबैक होने के बाद कंपनी की paid up capital plus reserve से दुगनी नहीं होनी चाहिए। यानी कि ऐसा ना हो कि बैलेंस शीट में हमें ये दिखाई दे रहा है कि जो कंपनी के सिक्योर और अनसिक्योर्ड डेट है वो चार लाख है और जो कैपिटल है वो डेढ़ लाख है, तो वो देखिए डेढ़ का दो गुना तीन, तीन से भी ज़्यादा हो गया, तो ऐसे केस में जो है बायबैक की परमिशन नहीं मिलेगी और buyback fully paid up shares का ही किया जा सकता है। बायबैक अगर किसी कंपनी के स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है शेयर तो सेबी के रूल्स को भी वहाँ पर फॉलो करना है।
और जो भी ये बायबैक का काम है, ये एक साल के अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए जब भी ये स्पेशल रेजुलेशन बोर्ड ने पास किया था। साथ ही हम ये कह सकते हैं कि बायबैक अगर कोई कंपनी शेयर्स का कर रही है तो वो प्रपोर्शनेटली ही बायबैक जो है वो लेगी, चाहे ओपन मार्केट से वो बायबैक करे या फिर stock open stock option sweat equity share of the employee, यानी कि वो प्रपोर्शनेटली ही वापस उनको ले सकती है। और आफ्टर कंप्लीटिंग दिस प्रोसेस, यानी कि बाय बैक जब उसका हो चुका है तो रजिस्ट्रार और सेबी के पास एक रिटर्न, एक पूरा लेखा जोखा जो है कंपनी पूरी पार्टिकुलर्स के साथ विद इन थर्टी डेज़ जो है प्रेस्क्राइब करेगी, सारी चीज़ें उनको भेजेंगी। साथ ही हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई कंपनी कंप्लाई नहीं करती है, फॉलो नहीं करती है सेक्शन 92, 127, 129 को कंपनी एक्ट 2013 के, तो बाय बैक से उसको रोका जा सकता है, प्रोहिबिट उसको किया जा सकता है। एक अनलिमिटेड कंपनी हाउएवर परचेज कर सकती है, बट उसको भी ये ध्यान रखना है कि फोर फीचर ऑफ शेयर, मतलब किसी ने पेमेंट नहीं की उसके शेयर्स को फॉरफिट करना जो है वो हम ये नहीं मानेंगे कि वो बायबैक किया जा रहा है, या किसी ने वैलिड सरेंडर, कोई शेयर होल्डर खुद ही कंपनी को कहता है कि मैं अपने शेयर आपको जो है सरेंडर करना चाहता हूँ क्योंकि मैं पेमेंट नहीं कर पाऊँगा, तो उसको भी हम बायबैक जो है नहीं मानते हैं।